हेलो फ्रेंड्स, आज मैं जो हमारे Blouse Me Side Ki Silai एकदम सीधी कैसे लगती है वो बताऊंगी। ये देखिए, ये मेरा ब्लाउज़ है। इसमें हमने स्लीव्स लगा लिए। आप यहाँ से अगर बड़ा छोटा हो तो उसको थोड़ा कट कर सकते हैं। कभी हमारी स्लीव्स बड़ी हो जाती है या साइड का बड़ा हो जाता है तो उसको बराबर कर लें। फिर इस ब्लाउज़ को सीधा करके ये इसे सीधी थोड़ी थोड़ी सी पॉइंट टू फाइव करके सिलाई लगा लीजिए सीधे पे। एकदम ज़रा सी पॉइंट टू फाइव से भी कम होगी तो चलेगी। एकदम ऐसी सिलाई लगा लेंगे सीधी साइड। ऐसे हम दूसरी साइड भी लगा लेंगे। और अगर इसमें बड़ा छोटा होता है, जैसे हम सिलाई लगाते हैं स्लीव्स पे से, तो ये हमारा नीचे वेस्ट साइड में, कमर के साइड में बड़ा छोटा हो जाता है, तो उसको हम थोड़ा सा कट कर सकते हैं। ये हमने लगा लिए सिलाई, ये थोड़ा सा बड़ा आ गया है हमारा बैक का पार्ट, तो हम इसे थोड़ी छटाई कर देंगे, कट कर देंगे ताकि वो सीधा दिखे, फ्रंट और बैक बराबर। अब हम इसमें कमर पट्टी लगाएंगे। ये हमारी पट्टी बनी हुई है, इसको हम लगाएंगे। ये हमने लगा ली है पट्टी और ये देखिए सिलाई। अब हम इसको देखिए हमने पट्टी लगा ली है, सिलाई लगाई है, इसमें तुरपाई नहीं की है और इस सिलाई लगा ली। अब हम इसको उल्टा करेंगे ब्लाउज़ को। अभी हमारा ब्लाउज़ सीधा था, अब हम इसको उल्टा कर लेंगे। उल्टा करने के बाद इसमें हम आधा इंच पे सिलाई लगा लेंगे। जो हमने सिलाई लगाई थी सीधे तरफ वो दब जाए, ऐसे आधा इंच करके हम सिलाई लगा लेंगे।
इसके ऊपर भी हम लॉक करेंगे और नीचे भी लॉक करेंगे। और आधा इंच की दूरी पे हम सिलाई लगा लेंगे, ताकि जो हमने सिलाई करी थी वो छुप जाए, गुम हो जाए। इसे गुम सिलाई भी कहते हैं, चोर सिलाई भी कहते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फैमिली में शेयर ज़रूर करें। और आपको ये कैसा लगा वीडियो ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ये देखिए हमने लगा ली है सिलाई। ये देखिए अब हम सीधा करेंगे, ये फिनिशिंग दिख रही है और इधर भी हमारे धागे नहीं दिख रहे हैं। और अब हम फिटिंग का लगाएंगे, जो भी हमारा मेज़रमेंट है उसके अकॉर्डिंग हम इसमें सिलाई लगा लेंगे, मार्किंग कर लेंगे और फिर सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए हमने सिलाई लगा ली, हमने मार्किंग लगाए है चौक से और उसके ऊपर सिलाई कर ली और उसके पास में एक और सिलाई कर ली। ये देखिए कितनी सफाई से हम इसे, ये देखिए यहाँ जॉइंट भी अगर हम प्रॉपर सिलाई लेंगे एक दोनों साइड बराबर तो हमारे जॉइंट जो है बड़े छोटे नहीं आएंगे। जब स्लीव्स लगाते हैं ना तो यहाँ जॉइंट बड़े छोटे आ जाते हैं। ये देखिए हमारे चारों जॉइंट एक साथ ही, बड़ा छोटा नहीं है। और ये प्रैक्टिस से होता है, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतनी आपके हाथों में सफाई आएगी। ये हमारा ब्लाउज़ बन के रेडी हो गया है। और आप बेल बटन प्रेस करना ना भूलें, जिससे ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँगी तो आपके पास नोटिफिकेशन आएगा। Thanks for watching.